घर से मंदिर में भक्ति वेदांत स्वामी और आचार्य श्री में निरंतर संपर्क था। वृंदावन की एक कोठरी में रहना छोड़कर राधा दामोदर मंदिर में आकर रहने लगे थे। एक संन्यासी को किसी मकान में रहने के बजाय मंदिर या आश्रम में रहना चाहिए। यूँ तो वृंदावन के हर घर को मंदिर की संज्ञा दी जाती है। घर घर में मंदिर है। भक्ति वेदांत स्वामी जब आवास बदलने की सूचना दे रहे थे तो आचार्य श्री ने कहा था कि वृंदावन में सोलह हज़ार मंदिर है महाराज। ये मंदिर लोगों ने घरों में ही बनाए हुए हैं। फिर आप जहाँ भी रहे, वही मंदिर है। स्वामी जी ने हामी भरी और कहा कि राधा दामोदर मंदिर में जाने का एक विशेष उद्देश्य है। वह जीव गोस्वामी प्रभु के उपास्य देव हैं। उनकी समाधि भी है वहाँ। उनका संसर्ग मिलेगा, कितना मधुर रहेगा। कहते कहते भक्ति वेदांत स्वामी की आँखें मुंदने लगी थीं, जैसे वे जीव गोस्वामी के सामने ही बैठे हों। वे कुछ देर के लिए मौन भी हो गए, जैसे समाधि की अवस्था में पहुँच गए हैं। फिर वे सहज स्थिति में आए तो कहने लगे, आचार्य प्रवर भागवत शास्त्र से आपका भी तो संबंध रहा है। आपके पूर्वज इस महान ग्रंथ का प्रवचन करते रहे हैं। आप भी कुछ कहिए ना। कहते कहते भक्ति वेदांत स्वामी भाव विहल होने लगे। आचार्य श्री ने कहा, भगवान ने प्रत्येक व्यक्ति को विशिष्ट दायित्व दिए हैं। जिस शास्त्र के व्याख्या विस्तार का संदेश आपके गुरुदेव ने दिया है, उसी शास्त्र के बीज मंत्र की आराधना हम लोग कर रहे हैं। अपनी संस्कृति और धर्म परंपरा की सेवा में और लोग भी लगे हैं। आप निश्चिंत होकर अपना काम करें। स्वामी जी राधा दामोदर मंदिर में कुछ ही समय तक रहे थे। वे भागवत को निष्कलंक वैदिक शास्त्र कहते थे और मानते थे कि यही एकमात्र प्रामाणिक वैष्णव ग्रंथ है। उनकी इस मान्यता को संत समाज अपने साधन मार्ग में दृढ़ निष्ठा के रूप में देखते थे। स्वामी जी भागवत की कोई नई व्याख्या लिखने की योजना पर काम नहीं कर रहे थे। उनका उद्देश्य पूर्ववर्ती वैष्णव आचार्यों की लिखी व्याख्याओं का समन्वय करते हुए उनका अंग्रेज़ी अनुवाद करना था। इस काम के लिए वृंदावन की तुलना में दिल्ली उपयुक्त स्थान था। वहाँ छपाई और कागज़ आदि की सुलभ व्यवस्था थी। संदर्भ और प्रमाण जुटाने के लिए अच्छे पुस्तकालय भी थे। कालांतर में स्वामी भक्ति वेदांत दिल्ली चले गए। वहाँ चांदनी चौक क्षेत्र की एक घनी आबादी वाली बस्ती छीपीवाड़ा में रहने लगे। यहाँ भी उन्हें राधा कृष्ण मंदिर के परिसर में एक कमरा मिल गया था। वहाँ जाने से पहले भक्ति वेदांत स्वामी आचार्य श्री से मिले थे। दोनों ने अपनी अगली योजनाओं पर देर तक चर्चा की थी।
भक्ति वेदांत स्वामी बाद में भी वृंदावन आते जाते, लेकिन उनका ज़्यादातर समय दिल्ली में ही बीत रहा था। प्रसंग चौदह, मंथन और निर्धारण। सहस्त्र कुंडीय महायज्ञ में अभी सवा साल बाकी था। यज्ञ में उन्हीं लोगों के लिए आहुतियाँ देने की व्यवस्था की गई थी, जो सहस्त्रांशों जब साधना में भी शामिल थे। लेकिन उस अवसर पर होने वाले सामान्य कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए खुला आह्वान किया जाना था। यह आह्वान व्यापक क्षेत्र में पहुँचाने के लिए अगले बारह महीनों में 24 जगह गायत्री महायज्ञ और सम्मेलन करना तय हुआ। गायत्री परिवार सम्मेलन में आयोजन लगभग सभी प्रांतों में होना थे, लेकिन आधे से ज़्यादा उत्तर भारत में निश्चित हुए थे। कारण कि उत्तर भारत में ही तब तक गायत्री परिवार की शाखाएँ ज़्यादा गठित हुई थीं। आचार्य श्री मानते थे कि दक्षिण में भी इसी तरह परिवर्तन का संदेश पहुँचना चाहिए। वरिष्ठ कार्यकर्ता सत्यभक्त ने उस दिन बातों बातों में कहा कि उत्तर भारत में आंदोलन का जितना विस्तार हो गया, वह पर्याप्त है। दक्षिण में आयोजन नहीं हो पा रहे हैं तो उसकी ज़्यादा चिंता नहीं करना चाहिए। जिस समय उन्होंने दक्षिण भारत में प्रचार को लेकर टिप्पणी की, उस समय तपोभूमि में और कार्यकर्ता भी थे। उन्होंने इस टिप्पणी या परामर्श पर आपत्ति की। नरोत्तम शर्मा नामक एक कार्यकर्ता ने कहा कि क्या हमें हाथ पर हाथ धरे बैठ जाना चाहिए? आंदोलन पूरे भारत में नहीं फैलेगा तो हम सिमटे सुकड़े ही रह जाएँगे। और कार्यकर्ता कुछ कहते, इससे पहले ही आचार्य श्री ने हस्तक्षेप किया। उन्होंने कहा कि पंडित जी का आशय प्रचार रोक देने से नहीं है। वे सिर्फ़ यह कह रहे हैं कि हमें अभी सहस्त्र कुंडीय महायज्ञ पर ही अपना ध्यान केंद्रित करना चाहिए। उसी गोष्ठी में आचार्य श्री ने कहा कि जिन इलाकों में महायज्ञ और सम्मेलन नहीं हो पा रहे हैं, वहाँ तीर्थ यात्रा का आयोजन किया जाए। पंडित जी का भी यही मानना है, बल्कि यह सुझाव उन्हीं की तरफ़ से आया है। आचार्य श्री सत्यभक्त को पंडित जी कहकर बुलाते थे। नरोत्तम शर्मा समेत मार्कंडेय बद्री प्रसाद पहाड़िया, बिहारी लाल, शंभू सिंह आदि कार्यकर्ता सत्यभक्त की ओर देखने लगे। उनकी मुख मुद्रा ऐसी थी जैसे पूछ रहे हों कि इसका स्वरूप क्या होगा। बिहारी लाल ने पूछ ही दिया, तीर्थों में पहले ही धार्मिकता का माहौल होता है, वहाँ प्रचार करने का क्या लाभ? दूसरे वे हैं भी कितने? छोटे बड़े तीर्थों की संख्या मुश्किल से सौ डेढ़ सौ होगी।
तीर्थ यात्रा का अर्थ कुछ खास प्रसिद्ध जगहों की यात्रा करना नहीं है, सत्यभक्त ने कहा। बिहारी लाल ने आचार्य श्री से पूछा था, लेकिन आचार्य श्री ने इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए सत्यभक्त से कहा था। उनका संकेत पाकर ही सत्यभक्त अपनी बात कहने लगे थे। उन्होंने कहा कि तीर्थ यात्रा का उद्देश्य पुण्य लाभ करना है। अपने आप को पवित्र करने और समाज में पवित्रता का भाव बढ़ाने के लिए ही चार धाम, सात पुरुष, शक्तिपीठ और देवस्थानों की यात्रा की जाती है। आचार्य श्री जिस यात्रा का निर्देश दे रहे हैं, वह अपने आसपास के क्षेत्रों की ही धर्म प्रचार यात्रा होगी। ज़रूरी नहीं कि किसी स्थान विशेष को ही केंद्र बनाया जाए। इसे चाहें तो परिक्रमा भी कह सकती हैं। मंदिर या तीर्थ के चारों ओर जिस पवित्र भाव से परिक्रमा करते हैं, उस भाव से अपने क्षेत्र की यात्रा करें और उन भावों को भी फैलाएँ। यह काम हो सके तो मानना चाहिए कि हमारा उद्देश्य पूरा हो गया। उस गोष्ठी में माताजी भी थीं। चर्चा को चुपचाप सुन रही थीं। यात्रा या परिक्रमा के स्वरूप पर बात आगे बढ़ी तो कहा गया कि यात्रा के समय कुछ साहित्य भी रखना चाहिए। वहाँ मौजूद साधक अपने सुझाव दे रहे थे। एक सदस्य सुझाव देता तो दूसरा कोई उसकी कठिनाई की चर्चा छेड़ देता। देर तक यात्रा का स्वरूप उभरता दिखाई नहीं दिया। माताजी ने मौन तोड़ा और कहा, साहब, आचार्य श्री, एक यात्रा का आयोजन कर ही लिया जाए, उसमें और साधकों को भी शामिल कर लें। यात्रा के अनुभव से कठिनाइयाँ भी पता चल जाएँगी और कुछ अभ्यास भी हो जाएगा। आचार्य श्री ने इस सुझाव का स्वागत किया। कहा कि दूर न जाकर ब्रज के ही किसी क्षेत्र की परिक्रमा कर लें। दो तीन दिन में यह हो जाएगी। प्रयोग में यहाँ मौजूद सदस्यों के अलावा और लोगों को भी आमंत्रित किया जा सकता है। वे साधक अपने यहाँ धर्म यात्रा का आयोजन करें। उसी गोष्ठी या विमर्श में महावन की यात्रा का निश्चय हुआ। महावन प्राचीन विख्यात नाम गोकुल, सावन मास की सप्तमी तिथि थी। मथुरा से लगभग चौदह किलोमीटर दूर एक छोटा सा गाँव। गोवर्धन जाते हुए यह गाँव रास्ते में आता। मुश्किल से दो हज़ार लोग बसते होंगे। यात्रा के लिए तब बैलगाड़ी, तांगा और छकड़ा जैसे वाहन मिलते थे। लोग साइकिलों से भी यात्रा करते थे और चहलकदमी करते हुए पैदल भी जाया जा सकता था। आठ तीर्थयात्री जुटे थे। एक स्वयं आचार्य श्री। दो तांगों का प्रबंध किया गया।
सुबह पाँच बजे यात्रा शुरू हुई। इस यात्रा में नरोत्तम शर्मा, यशोवर्धन, अग्निमित्र, जमुना प्रसाद गुप्ता, आनंद कुमार, आनंदीलाल चैनपुरिया और श्याम सुंदर शामिल हुए थे। सभी यात्रियों ने ब्रज क्षेत्र की पहचान जताने वाला तनीदार कुर्ता और धोती पहनी हुई थी। मथुरा और गोकुल के बीच एक गाँव आता है रावल गाँव। यात्री दल ने पहला पड़ाव यहाँ किया। कहते हैं कि इस गाँव में कृष्ण प्रिया राधा का जन्म हुआ। उनके पिता राजा वृषभानु की अपनी राजधानी बरसाना में थी। बरसाना यहाँ से करीब तीस किलोमीटर दूर है। राधा का पालन पोषण बरसाना में हुआ। उनकी लीलाएँ अपने पैतृक ग्राम और क्षेत्र में ही केंद्रित रहीं, इसलिए बरसाना को ज़्यादा महत्व मिला। बहुत कम लोग जानते हैं कि वे रावल गाँव में जन्मी थीं, इसलिए यात्री यहाँ आते भी कम हैं। रावल गाँव में राधा कृष्ण का एक मंदिर है। छोटे बड़े और भी कई मंदिर हैं, लेकिन गोकुल वल्लभ संप्रदाय के लोग इसे ही प्रमुख मानते हैं। यात्री दल ने पहला पड़ाव मंदिर के पास ही रखा। वहाँ करीब एक घंटे तक रुके। आगंतुकों को कुछ देर देखते रहने के बाद उन्होंने संकीर्तन शुरू किया। हरी हरी बोल की धुन गाते हुए ये लोग मंदिर आने वालों को नमस्कार भी करते जाते थे। अभिवादन करते देख चार छह लोग रुके, यात्रियों को देखने लगे। आचार्य श्री ने उन्हें रुका देख चर्चा छेड़ी। कहा, यह मंदिर राधा रानी का जन्म स्थान है। भगवान कृष्ण के हृदय में निवास करने वाली उनकी लीला सहचरी जी के जन्म स्थान की यह दशा देखी नहीं जाती। वहाँ खड़े ग्रामीण अवाक से देखने लगे। किसी को कुछ सूझा नहीं कि क्या उत्तर दें। एक ने साहस बटोरा और जवाब दिया कि हमारे पास साधन नहीं हैं, आप लोग समर्थ हैं, स्वयं कोई हल ढूंढिए। आचार्य श्री ने कहा, हम लोग साधना संपन्न नहीं हैं। अपने आराध्या की मान प्रतिष्ठा के लिए साधनों की आवश्यकता नहीं है। मन में श्रद्धा भावना हो तो साधन भी जुट ही जाते हैं। इंद्र के कोप से बचने के लिए ग्वाल बालों ने गोवर्धन धारण किया था या नहीं? वहाँ खड़े ग्रामीणों में से एक ने उपहास के भाव में कहा, ग्वाल बालों ने गोवर्धन नहीं उठाया था, भगवान कृष्ण ने उठाया था अपनी कानी उंगली पर। आचार्य श्री ने इस उपहास की परवाह नहीं की। उन्होंने कहा कि ग्वाल बाला तैयार नहीं होते तो भगवान कृष्ण कदाचित ही तैयार होते। उन्होंने गाँव वालों को उनका दायित्व पहले ही बता दिया था। वचन भी ले लिया था कि वे भगवान के संकल्पों को समझेंगे, उन्हें पूरा करेंगे।
कुछ देर रुककर आचार्य श्री ने कहा, मनुष्य तो निमित्त मात्र होता है। वह निमित्त बनने को तैयार हो जाए तो भगवान की क्रिया शक्ति सब काम करा लेती है। उनके इस परामर्श को सुनकर उपहास करने वाले ग्रामीण ने भी गर्दन हिलाई और ग्रामीण भी सकारात्मक दिखाई दिए। वहीं उन्होंने संकल्प लिया कि मंदिर की मरम्मत कराएँगे। यात्री दल ने गाँव में फेरी लगाई। रावल गाँव से बाहर निकलते ही एक बंगाली महिला मिली। वह खंजरे बजा रही थी और हरिनाम का संकीर्तन कर रही थी। यात्री दल को देखकर वह रुक गई और बोली, आप लोग भागवत सुनने जा रहे हैं क्या? अपने तांगे में मुझे भी स्थान दीजिए। शास्त्र और गुरु। कहते हुए वह पीछे वाले तांगे की तरफ़ बढ़ गई। उसमें चार साधक बैठे थे। महिला ने यह भी नहीं बताया कि भागवत कहाँ हो रही है। आचार्य श्री और अन्य सदस्यों ने उसका स्वागत किया। वह अपने आप ही बोली कि मेरा नाम मीरा है, नदिया की रहने वाली हूँ। बचपन से ही विधवा हो गई थी। घर के लोग यहाँ छोड़ गए। राधा कृष्ण के सिवा कोई चारा नहीं। शुरू में बहुत डर लगता था। आत्महत्या करने की इच्छा भी होती थी। दो तीन बार कोशिश की, लेकिन राधा रानी ने बचा लिया। मीरा कहे चली जा रही थी। आनंद कुमार, चैनपुरिया, जमुना प्रसाद और नरोत्तम शर्मा उसकी बात को ध्यान से सुन रहे थे। उन्हें लग रहा था कि मीरा जो कह रही है, उसका एक एक शब्द सही है। बात ज़्यादा गंभीर हुई जा रही थी। नरोत्तम शर्मा ने रुख बदलने के लिए कहा, मीरा, तुम राधा की भक्ति करती हो, लेकिन भागवत में तो राधा का कहीं नाम भी नहीं है। किस राधा की पूजा करती हो? मुझे नहीं मालूम रे बाबा, मीरा ने चौंकते हुए से कहा। उसी लहजे में वह आगे कहने लगी, शास्त्रों की बातें हम नहीं जानते। हमें गुरुजी ने मार्ग बताया, उन्होंने राधा कृष्ण की आराधना सिखाई और उससे जीने का सहारा मिला। गुरुजी ने, गुरुजी से आशय गोमती नामक एक संन्यासी महिला से था। वह भी मीरा की तरह ब्रज क्षेत्र में आकर बसी थी या यूँ कहें कि लाकर छोड़ दी गई थी। ब्रज में लाकर छोड़ते वक्त गोमती की उम्र बारह तेरह साल थी, लेकिन घर वालों ने उसे विधवा होने के कारण यहाँ नहीं भेजा था। चार पाँच वर्ष की उम्र में ही कृष्ण भक्ति के मार्ग पर चल पड़ी थी। कहती थी कि उसे भगवान कृष्ण के दर्शन होते हैं। घर के लोग उसके भक्ति भाव से परेशान थे। बहुत समझाया, बुझाया, डांटा, डपटा और कभी कभार प्रताड़ित भी किया, लेकिन उसका भक्ति भाव छूटा नहीं।